Hello friends, welcome to my channel hello guys RDS में आपका स्वागत है। कैसे हो फ्रेंड्स आप सभी? तो आज हम बनाने वाले हैं aloo ke parathe, वो भी बहुत ही स्पेशल अनोखे तरीके से। आज तक आपने ऐसे आलू पराठे ना कभी बनाए होंगे और ना कभी खाए होंगे फ्रेंड्स। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए, इतनी अच्छी रेसिपी बिल्कुल भी मिस मत कीजिए फ्रेंड्स। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। पहले हम यहाँ पर मैदे को छान लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर ये आलू पराठे मैंने दस लोगों के हिसाब से बना रही हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देख सकते हैं, इस कटोरी से तीन कटोरी मैदा लिया है मैंने और दो बड़े बड़े स्पून गेहूं का आटा लिया हूँ फ्रेंड्स, और थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और थोड़ी सी हल्दी ये डालकर अच्छे से आटे को मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा तेल डाल लिया है, फिर से अच्छे से आटे को मिक्स कर लेना है फ्रेंड्स। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूंद लेना है। तो आप आपके हिसाब से आटा ले लेना फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने दस लोगों के लिए आलू पराठे बना रही हूँ तो ज़्यादा लिया हूँ, आप आपके हिसाब से कम कम ले लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटे को अच्छे से गूंद लेना है फ्रेंड्स। ऐसे अच्छे से आटा रेडी कर लेना है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं इतना गीला होना चाहिए आटा। अब हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे फ्रेंड्स। तेल को अच्छे से आटे में मिक्स कर लेते हैं फ्रेंड्स, और फिर ऊपर से थोड़ा सा और तेल डालकर आटे पर ढक्कन लगाकर ऐसे ही साइड में रख लेते हैं ताकि आटा सूखे नहीं। आटे को दो घंटे के लिए ऐसे ही साइड में रख लेना है फ्रेंड्स। समय कम हो तो एक घंटे के लिए रखिए, पर रखना ज़रूरी है, तभी आटा नरम हो जाता है अच्छे से और पराठा बहुत अच्छे बनते हैं। चलिए तब तक स्टफिंग शुरू करते हैं। स्टफिंग के लिए आलू में नमक डालकर उबालने के लिए रख लिया है मैंने। तब तक हम चटनी रेडी कर लेते हैं फ्रेंड्स। चटनी के लिए पुदीना, थोड़ा सा पुदीना ले लिया है मैंने, और अब हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे फ्रेंड्स, और चार से पाँच हरी मिर्चियाँ ले लिया है मैंने फ्रेंड्स, थोड़ा सा नमक। मैं दस लोगों के हिसाब से चटनी बना रही हूँ फ्रेंड्स, आप आपके हिसाब से थोड़ा थोड़ा ले लेना। थोड़ा सा ज़ीरा लिया हूँ, थोड़ा थोड़ी सी इमली डाल लिया है, और फिर थोड़ा सा शक्कर चटनी के टेस्ट के लिए, और फिर थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सी में ग्राइंड कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चटनी बनकर तैयार हो गई है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, पुदीने की चटनी बनकर तैयार है। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसीलिए फटाफट से दिखा रही हूँ।
अब हम तड़के के लिए यहाँ पर मेथी, प्याज, चार से पाँच बड़े बड़े प्याज ले लिया है फ्रेंड्स, बारीक कटा हुआ और बारीक कटी हुई हरी मिर्च और करी पत्ते बारीक कटा हुआ और एक किलो से भी थोड़ा ज़्यादा आलू ले लिया है। अब हम तड़का लगा लेंगे फ्रेंड्स। तेल बहुत ज़्यादा नहीं डालना है फ्रेंड्स, बस सिर्फ दो चम्मच, दो बड़े बड़े चम्मच तेल डालना है। तो अब हम तेल ले लिया है फ्रेंड्स, तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा राई, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, करी पत्ते और फिर प्याज डाल रहे हैं और इसको थोड़ा सा एक दो मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छे बनते हैं फ्रेंड्स ये पराठे, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही पसंद आएगा आपको। अब हम इसमें हरी मेथी, बारीक कटी हुई हरी मेथी डाल रहे हैं फ्रेंड्स। मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया हूँ, मैंने आपको पहले भी बताया दस लोगों के हिसाब से मैं बना रही हूँ, तो आप आपके हिसाब से थोड़ा थोड़ा ले लेना है फ्रेंड्स। दो मिनट के लिए फ्राई हो गया है। अब हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल रहे हैं फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा नमक डाल लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करके और फिर पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे फ्रेंड्स, जब तक प्याज थोड़ा नरम हो जाता है तब तक इसको ऐसे फ्राई कर लेना है फ्रेंड्स, एक पाँच मिनट के लिए। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर है ना फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स पाँच मिनट हो गया है, मसाला भी तैयार है फ्रेंड्स। अब हम इस मसाले को पूरा ठंडा करके इसमें आलू डालना है फ्रेंड्स। एक दस मिनट के लिए पूरा ठंडा कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं पूरा ठंडा हो गया है। अब हम इसमें आलू डाल रहे हैं। मसाला गर्म हो तब आलू नहीं डालना है फ्रेंड्स, पूरा ठंडा करके ही आपको आलू डालना है और फिर आलू को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मसाला ठंडा करके ही आलू डाल लीजिए, तब स्टफिंग बहुत ही अच्छी होती है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है और आप कलर देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छा लग रहा है। तो हम फटाफट से पराठा बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो आप आटे को देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छा नरम हो गया है आटा, बिल्कुल तैयार है। अब हम तवा रख लिया है गैस पर। ये बटर पेपर है फ्रेंड्स, ये मार्केट में कहीं पर भी मिल जाता है। अब हम इस पर तेल अच्छे से तेल लगा लेंगे फ्रेंड्स। तो अब मैंने थोड़ा सा आटा ले लिया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं थोड़ा सा आटा लेकर ऐसे हाथों पर अच्छे से स्प्रेड कर लेना है फ्रेंड्स। अब हम इसमें आलू का मसाला ऐसे रख लेते हैं फ्रेंड्स।
और फिर इसको क्लोज़ कर देते हैं आटे से। अच्छे से पूरा क्लोज़ कर लेना है फ्रेंड्स। कितना अच्छा स्टफिंग हो गया है ना फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं। अब हम इस पर थोड़ा सा तेल लगाकर ऐसे हाथों से ही हम बना लेते हैं फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा बन जाता है फ्रेंड्स, क्योंकि आटा अच्छे से नरम हो गया है। बहुत देर तक आटा रख लिया था, इसीलिए ऐसे आटा अच्छे से नरम हो जाते तब बहुत ही अच्छे पराठे बन जाते हैं फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना बड़ा और पतला हमें चाहे जैसा aloo paratha बन जाता है फ्रेंड्स। कितना बड़ा गोल aloo paratha बनकर तैयार हो गया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर तवा गरम हो गया है, इस पर थोड़ा सा ऑयल डाल लिया है। अब हम पराठा तवे पर डाल लेते हैं फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं इसी मेथड से आप भी डाल लीजिए फ्रेंड्स, जब बिल्कुल भी फटता नहीं है और बहुत ही अच्छे से आसानी से ऐसे पराठे निकल जाते हैं। अब हम इस पर थोड़ा सा तेल डालेंगे फ्रेंड्स। एक और आलू पराठे आपको बना कर दिखाती हूँ फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं ऐसे ही आटे लेकर हाथों पर स्प्रेड कर लेना है और फिर ऐसे आलू मसाला लेकर इसमें हम रख लेते हैं फ्रेंड्स। अब हम इसको चारों ओर अच्छे से क्लोज़ कर लेते हैं पूरा। आपको कहीं पर भी आलू मसाला बाहर निकला हुआ नज़र आए तो फ्रेंड्स वहाँ पर थोड़ा सा आटा लगा लीजिए। तो आप देख सकते हैं एक तरफ अच्छे से फ्राई हो गया है aloo paratha. अब हम इसको घुमा रही हूँ, दूसरी तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं दूसरा और पराठा बनाकर आपको दिखा रही हूँ। कितना अच्छे से हाथों से ही अच्छे से स्प्रेड हो जाते हैं फ्रेंड्स और बहुत ही अच्छे बन जाते हैं। बहुत ही बड़ा पतला आपको जैसे चाहिए वैसा पराठा बन जाता है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो गया है aloo paratha. अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं फ्रेंड्स और दूसरा aloo paratha भी ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा तेल डालकर उसको भी ऐसे ही धीरे धीरे से पेपर निकाल लेना है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं कितना अच्छा आ जाता है फ्रेंड्स। ऐसे aloo paratha आप खाओगे तो बार बार याद करोगे फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा बनता है टेस्ट में। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए उसी पुदीने के चटनी के साथ ये आलू पराठे, आपको बहुत अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। आप ज़रूर बार बार बनाते रहोगे। अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स दोनों तरफ अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसको भी प्लेट में निकाल लेते हैं फ्रेंड्स। तो अपना aloo paratha बनकर तैयार हो गया है।
कितना अच्छा लग रहा है ना friends, उतना ही खाने में भी tasty होगा। आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए घर पर इसी पुदीने के चटनी के साथ। तो आप चटनी भी देख सकते हो friends, कितनी अच्छी लग रही है, उतना ही खाने में भी tasty होगी। अगर आपको ये आलू पराठे की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे channel को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और bell icon को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिए friends, ताकि ऐसे ऐसे नए नए recipes के notifications आपको मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you friends, thank you for watching this video.